यह जो सम है, यह एक हलका सा लोजिक बांगता है, बिल्कुल हलका टाइक तो लोजिक हमें इसमें लगाना है, आपके पास यहाँ पर आप लेट कर लीजिए, कि जो 10 inverse X है, अगर आप इसको थीटा मान दें, आपने यह थीटा माना, तो 10 inverse यह आपके पास क्या हो गया, 10 थीट एकोल टू, X, Y, 1 होगा, अब आप एक ट्राइंगल के बारे में सोचिए, 10th क्लास के साथ से, अगर यहाँ पर थीटा है, तो आपके पास यह X होगा, प्रेपेंडिकुलर और यह बेस होगा, हाइपोटेनियोस को निकालने के लिए, पाइधागरस का आप यूज करिए, X स यह बेस आपोटेनियोस, 1 अपोटेनियोस, वन अपोटेनियोस, यानि कि थीटा एकुल टू, आप के पास क्या गिया है,残, निक थीटा की दिगे, जो थीटा, थीटा, 10 इन вर्स, x के बरावर था, वो यह थीटा, थीटा, को शीनमार्स, 1 अपोटे Applause、 1 के बरावर है, तो म उसे 5 माल लीजिए, तो आपके पास क्या option हो गया है, code 5 code 5 equal to क्या हो जाएगा 3 by 4, तो यहां तक बात समझ में आ रही है, अगर code 5 को आप यहां पर एक triangle में सोचिए और suppose करिए कि यहां आपके पास 5 है, तो ऐसे condition में यह क्या होता है, base upon perpendicular तो base कितना है, आपके पास यह 3 है, और यह 4 है, तो यह Pythagoras theorem से आप निकालेंगे, तो 16 or 9, 25 यह 5 रह जाएगा तो आपके पास, हमें निकालना क्या है, sine की form पे से change करना है तो यह हो जाएगा, sine 5 equal to 4 upon 5 और आप जब 5 निकालेंगे तो वो हो जाएगा, sine inverse 4 by 5 तो यह option यहाँ तक आपने देखा अब हमें क्या option solve करना है हमको solve करना है, इन values को put करके, तो देखिए, now तो अब values रख लीजिए आपके पास यहाँ cos है, और 10 inverse के x में आप क्या लिख सकते है cos inverse 1 upon x square plus 1 similarly, और यहाँ पर आप क्या रख सकते है, sine और court के place में, sine inverse 4 by 5, तो यह आपके पास क्या रह गया है, 1 upon x square plus 1, और यहाँ पर 4 by 5, आप क्या करेंगे, squaring both side, तो दोनों side का आप यहाँ पर squaring करेंगे तो आपके पास क्या रह जाएगा, 1 upon x square plus 1, और यहाँ पर equal to 4 upon 5, that is जो की क्या हो जाएगा आपके पास 4 x square plus 4 equal to 5, यह option आपके पास यहाँ पर आजाएगा तो हम इसे आगे जब solve करेंगे तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा sir 4 x square और plus 4 minus 5 equal to 0, यानि 4 x square equal to 1, यहाँ तक आपके पास यह option आजा रहा है, तो हमारे पास option है, और इसके अलावा अगर हम इसको यहाँ पर देखे, तो 4 upon 5 हमने यहाँ पर लिया है तो यहाँ नहीं करा squaring, यहाँ पर भी हमें squaring करना चाहिए था, तो यह कितना होता, यह 4 upon 5 नहीं रहेगा न, यह रहेगा 16 upon 25, clear रहे, तो यहाँ पर हमारे पास आएगा कितना, 16 x square और प्लस यहाँ कितना आएगा 16 आएगा, और यहाँ पर आएगा 25, तो यह हो गिया है, हम इसे आगे solve कर लेते हैं, तो 16 x square equal to 25 minus 16, that is 16 x square equal to 9, यह वाला option आगिया ठीक है, तो x square equal to कितना आजाएगा आपके पास, 9 by 16 तो x equal to आपके पास कितना आगिया है, x आगिया है, square root 9 by 16, और यह क्या option रहेगा आपके पास, plus minus 3 by 4, जो कि x की values रहेगी, तो आपको इसको थोड़ा से ध्यान से रखना है, like कीजे, share कीजे, और subscribe कीजे हमारे YouTube चैनल को हमारे साथ बने रहे, thank you, thank you very much